नमस्कार, ABP Ganga देख रहे हैं आप, मैं अवधेश। गंगा सवेरा का शुरुआत करते हैं इस वक्त की एक बड़ी खबर के साथ। दिल्ली मेट्रो से जुड़ी बड़ी खबर है, सितंबर महीने से मेट्रो सेवा शुरू हो सकती है। अनलॉक फोर के पहले हफ्ते से ये मंजूरी मिल सकती है। तो सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर, बड़ी राहत मिल सकती है। सितंबर में आम पब्लिक को सशर्त मेट्रो में चलने की छूट मिल सकती है। कोरोना के चलते करीब पांच महीने से दिल्ली मेट्रो बंद है। शुरुआत में सिर्फ सरकारी इमरजेंसी सेवा के लोगों और कुछ अन्य श्रेणी के यात्रियों को यात्रा करने की छूट मिल सकती है। यात्री के अंदर कोरोना के किसी भी तरह के लक्षण अगर होते हैं तो फिर उसे वापस लौटा दिया जाएगा। मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप अनिवार्य होगा। स्मार्ट कार्ड रखने वालों के लिए ही यात्रा संभव हो पाएगी, टोकन नहीं मिलेगा। टोकन लेने वाले सभी काउंटर और टिकट वेंडिंग मशीन बंद रहेंगे। सूत्रों की माने तो दिल्ली सरकार ने केंद्र सरकार को मेट्रो चलाने को लेकर जो प्रस्ताव भेजा है उसके मुताबिक मेट्रो परिचालन के शुरुआती एक सप्ताह में सिर्फ सरकारी कर्मचारी को ही यात्रा करने का मौका मिले। उसके बाद एक सप्ताह बाद समीक्षा की जाए। अगर सब कुछ ठीक चला तो बाकी लोगों के लिए सफर शुरू हो सकता है। लेकिन बड़ी खबर यह है कि सितंबर के पहले हफ्ते से, अनलॉक फोर के पहले हफ्ते से यह मंजूरी मिल सकती है कि दिल्ली मेट्रो एक बार फिर से अपनी रफ्तार भरे और सशर्त हालांकि ये छूट होगी, टोकन शुरुआत में नहीं मिलेंगे, यात्रा वही कर पाएंगे जिनके पास स्मार्ट कार्ड होगा। और दिल्ली सरकार ने जो केंद्र सरकार को प्रस्ताव भेजा है उसमें यह भी कहा गया है कि शुरुआती हफ्तों में केवल सरकारी कर्मचारियों को ही अनुमति मिले, रिव्यू हो पूरे फैसले का, और अगर सब कुछ सही रहता है तो आने वाले वक्त में आम लोगों के लिए भी दिल्ली मेट्रो चल जाएगी। तो ये एक इस वक्त की बड़ी खबर। बड़ी खबर यह है कि सितंबर महीने से मेट्रो सेवा की शुरुआत दिल्ली में हो सकती है। दिल्ली मेट्रो बीते पांच महीनों से बंद है, लेकिन अब इसको दोबारा ट्रैक पर लाने के लिए तैयारियां शुरू हो गई हैं। और बड़ी खबर मेरठ से है, जहां पर प्लास्टिक गोदाम में आग लग गई। आग पर काबू पाने की तमाम कोशिशें जारी हैं। आग लगने के कारणों का भी पता नहीं चल पाया है। तो बड़ी खबर मेरठ से है, जहां पर एक प्लास्टिक का गोदाम आग की चपेट में आ गया। देखिए तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं ABP Ganga पर सबसे पहले और एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपके सामने है। ये प्लास्टिक का गोदाम है जहां पर आग लग गई और ज्वलंत सीन होता है प्लास्टिक, ऐसे में बहुत तेजी के साथ आग फैली। आग पर काबू पाने की कोशिशें लगातार जारी हैं और आग लगने के कारणों का फिलहाल अभी पता नहीं चल पाया है। लेकिन ये जो गोदाम है आग पर अभी तक काबू नहीं पाया जा सका है और लगातार आग बुझाने की कोशिशें यहां पर चल रही हैं।
और बलराम पांडे हमारे साथ जुड़ जुड़ गए हैं। बलराम, कितना बड़ा ये गोदाम था पूरा और क्या अब आग पर काबू पा लिया गया है?
देखिए, दमकल की गाड़ियां लगातार अवधेश आग बुझाने का काम कर रही हैं और अभी भी आग पूरी तरीके से नहीं बुझी हुई है। आग पर फिलहाल काबू पा लिया गया है, लेकिन अभी भी आग बुझाने का प्रयास किया जा रहा है, क्योंकि आग की लपटें इतनी ज्यादा थीं, इतनी भयावह थी कि उनको काबू पाने में जो दमकल के जवान थे उनको काफी मशक्कत करनी पड़ी है। हालांकि अब आग काबू में है, लेकिन अगर कहा जाए कि पूरी तरीके से बुझ गई है तो अभी बुझी नहीं है। अभी भी दमकल के जवान आग बुझाने का प्रयास कर रहे हैं और उम्मीद है कि जल्द ही आग पर पूरी तरीके से काबू पा लिया जाएगा।
शुक्रिया बलराम जानकारी और अपडेट्स को देने के लिए। और उत्तर प्रदेश में बहुत जल्द योगी मंत्रिमंडल का विस्तार होने जा रहा है, जिसको लेकर काफी चर्चाएं हैं। विधायकों के असंतोष के बीच मंत्रिमंडल विस्तार की खबरें आना, कई अटकलें सामने आ रही हैं। माना जा रहा है कि मंत्रिमंडल के विस्तार के जरिए विधायकों के असंतोष को साधने की कोशिश की जा रही है। खबरों की माने तो सितंबर के दूसरे हफ्ते में यूपी के मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है। आपको बता दें कि कमल रानी वरुण और चेतन चौहान के कोरोना से निधन के बाद मंत्रिमंडल के दो पद खाली हो गए हैं। सूत्रों की माने तो ब्राह्मणों को मंत्रिमंडल में शामिल करने को लेकर चर्चाएं हैं, क्योंकि इन दिनों ब्राह्मण पॉलिटिक्स इस वक्त उत्तर प्रदेश में चरम पर है। नाराजगी दिख रही है कई खेमों से और इन्हीं के मद्देनजर अब ये माना जा रहा है कि जल्द ही योगी कैबिनेट का विस्तार हो सकता है। सितंबर में ये विस्तार हो सकता है और जो दो सीटें खाली हुई हैं इनमें ब्राह्मण चेहरों को शामिल करने की अटकलें फिलहाल सामने आ रही हैं। तो सरकार और संघ में चर्चा शुरू हो गई है, जानकारी ये मिल रही है। इसके साथ ही साथ सितंबर में ये फेरबदल, ये विस्तार हो सकता है। और कमल रानी वरुण, चेतन चौहान का कोरोना की वजह से जिस तरीके से निधन हुआ, दो सीटें खाली हुई, अब इन्हीं पर विस्तार की चर्चा है। विधानसभा सत्र का आज दूसरा दिन है। सदन में आज सत्रह विधेयक लाए जाएंगे। सत्र के हंगामेदार रहने के आसार हैं। ब्राह्मण राजनीति को लेकर विपक्ष हंगामा कर सकता है, क्योंकि लगातार सवाल उठ रहे हैं। जितिन प्रसाद जो कांग्रेस के नेता हैं, उन्होंने भी चिट्ठी लिखी विधायकों की आप ब्राह्मणों का मसला उठाएं। समाजवादी पार्टी पहले ही इस मसले को लपक चुकी है और जिस तरीके से पूरी पॉलिटिक्स चल रही है उन सब के बीच आज सत्रह विधेयक तो रखे जाएंगे, लेकिन हंगामा भी हो सकता है। स्ववित्त पोषित यूपी लोक तथा निजी संपत्ति क्षति वसूली अध्यादेश आज रखा जाएगा पटल पर। मंत्रियों के वेतन भत्ते से जुड़ा अध्यादेश जो लाया जा रहा है वो भी सदन के पटल पर रखा जाएगा। लोक स्वास्थ्य एवं महामारी रोग नियंत्रण अध्यादेश जैसे सत्रह महत्वपूर्ण विधेयक रखे जाएंगे।
बड़ी खबर प्रयागराज से है, जहां पर यूरिया की किल्लत पर सियासत शुरू हो गई है। कांग्रेस आज प्रदेश भर में विरोध प्रदर्शन करेगी। प्रयागराज में एक बजे डी एम कार्यालय पर प्रदर्शन होगा। किसानों को यूरिया खाद उपलब्ध कराने की मांग की जा रही है। यूपी कांग्रेस अध्यक्ष अजय लल्लू के निर्देश पर यह विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। आपको बता दें, याद दिला दें कि कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी यूरिया के मसले पर ट्वीट किया था और उसी मामले पर अब यूपी कांग्रेस एक बड़ा आंदोलन खड़ा करने की कोशिश कर रही है। यूरिया की किल्लत पर सियासत शुरू हो गई है। कांग्रेस आज प्रदेश भर में विरोध प्रदर्शन करेगी। प्रयागराज से मोहम्मद मोइन हमारे साथ जुड़ गए हैं। मोइन, किस तरीके से यूरिया के संग्राम को बड़ा करने की रणनीति कांग्रेस बना रही है?
जी बिल्कुल, दो दिन पहले जब प्रियंका गांधी वाड्रा, जो कि कांग्रेस पार्टी की महासचिव हैं, उत्तर प्रदेश की प्रभारी हैं, उन्होंने जब ट्वीट किया था, उत्तर प्रदेश सरकार को कहा था कि किसानों के सामने कई तरह की समस्याएं हैं और खासकर यूरिया की किल्लत है, उसको दूर किया जाना चाहिए। उसके बाद कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं अजय कुमार लल्लू, उन्होंने पूरे प्रदेश के कार्यकर्ताओं को एक कार्यक्रम दिया और आज सभी जगहों पर, सभी जिला मुख्यालयों पर प्रदर्शन करने को कहा है। तो प्रयागराज में भी आज ये प्रदर्शन होगा। दोपहर एक बजे का वक्त तय किया गया है। हालांकि जो सोशल डिस्टेंसिंग, कोरोना की गाइडलाइन का पालन करना है, इस वजह से बहुत लोग नहीं रहेंगे, प्रतीकात्मक तौर पर दस से ग्यारह लोग रहेंगे। वो जिलाधिकारी कार्यालय पर किसी भी मजिस्ट्रेट को ज्ञापन देंगे और उनसे ये मांग करेंगे कि वो ये मांग जो है वो उत्तर प्रदेश के गवर्नर और मुख्यमंत्री तक पहुंचाए कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो है वो यूरिया की किल्लत ना होने पाए, क्योंकि उससे किसानों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
जी
तो अकेले प्रयागराज ही नहीं, आज पूरे उत्तर प्रदेश में कांग्रेस पार्टी का ये कार्यक्रम होना है।
शुक्रिया आपका जानकारी और अपडेट्स को देने के लिए। तो प्रदेश भर में आज विरोध प्रदर्शन कांग्रेस करेगी और ये भी जानकारी है कि सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन भी किया जाएगा, कोरोना प्रोटोकॉल का भी पालन किया जाएगा। और प्रयागराज की बात करें तो दोपहर एक बजे कांग्रेसियों का प्रतिनिधिमंडल कलेक्ट्रेट जाकर वहां पर अपना ज्ञापन सौंपेगा। आगरा जिला प्रशासन ने अनलॉक के तहत एक सितंबर से स्मारकों को खोलने का फैसला किया है। हालांकि अभी ताजमहल और आगरा फोर्ट को नहीं खोला जाएगा, लेकिन इन्हें छोड़कर सिकंदरा, फतेहपुर सीकरी, एतमादौला, महताब बाग खोलने के आदेश डी एम ने जारी कर दिए हैं। यहां पर आने के लिए लोगों को मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का खास ख्याल रखना होगा। हालांकि आदेश के अनुसार यूपी में सरकार के जारी आदेशों के मुताबिक Lockdown में शनिवार और रविवार को ये स्मारक बंद रहेंगे। तो आगरा में पर्यटन को एक बार फिर से रफ्तार देने के लिए जो स्मारक हैं जहां पर सैलानी जाना चाहते हैं, लोग जाना चाहते हैं, उनको खोला जाएगा एक सितंबर से। लेकिन ताजमहल और आगरा फोर्ट अभी भी नहीं खुलेगा। मेहताब बाग खोल दिया जाएगा। फतेहपुर सीकरी, एतमादुद्दौला और सिकंदरा को एक सितंबर से खोला जाएगा।
आगरा टूरिज्म इंडस्ट्री के लिए राहत की खबर है। हालांकि ये राहत आधी अधूरी नज़र आ रही है, क्योंकि आगरा प्रशासन ने बड़ा निर्णय लेते हुए ताजमहल और आगरा किला को छोड़कर बाकी सभी मॉन्यूमेंट्स को एक सितंबर से खोलने के निर्देश दिए हैं। दरअसल आगरा प्रशासन ने आज कोविड की समीक्षा के दौरान ये पाया कि आगरा में रिकवरी रेट काफ़ी अच्छी है और जो कोविड संक्रमण है उसकी रफ्तार भी काफ़ी कम हो रही है और जो केसेज हैं उसकी जो संख्या है वो दूसरे शहरों और ज़िलों की तुलना में काफ़ी कम आ रही है। और ऐसे में पिछले लंबे समय से टूरिज्म इंडस्ट्री से जुड़े लोग की जो आर्थिक स्थिति है वो भी लगातार खस्ता हो रही है और यही वजह है कि आगरा किला और ताजमहल छोड़कर बाकी सभी मॉन्यूमेंट्स एक सितंबर से खोले जाएंगे। इसके लिए बाकायदा एक एस ओ पी जारी की जाएगी। सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का प्रयोग करने के साथ ही कई सारी जो गाइडलाइंस है वो जिला प्रशासन जल्द जारी करेगा। आगरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
और देवरिया के सदर सीट से भाजपा विधायक का निधन हो गया है। विधायक जन्मेजय सिंह का लोहिया अस्पताल में निधन हुआ। हार्ट अटैक होने के चलते जन्मेजय सिंह का निधन हुआ है। जन्मेजय सिंह की कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आई थी, लेकिन इलाज के दौरान उन्होंने दम तोड़ दिया। तो दुखद खबर देवरिया से, देवरिया के सदर सीट से भाजपा विधायक का निधन हुआ है। विधायक जन्मेजय सिंह का लोहिया अस्पताल में निधन हो गया। हार्ट अटैक होने से जन्मेजय सिंह का निधन हुआ है। जन्मेजय सिंह की कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आई थी। तो बड़ी खबर देवरिया से, जहां पर भाजपा विधायक जन्मेजय सिंह का हार्ट अटैक की वजह से निधन हो गया। विधायक जन्मेजय सिंह को लोहिया अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, लेकिन डॉक्टर्स उन्हें बचा नहीं पाए। और प्रतापगढ़ में सिपाही ने मानवता की मिसाल पेश की है। मारपीट में घायल शख्स को अस्पताल पहुंचाया। खून ज्यादा निकलने के चलते सिपाही ने खून देकर उसकी जान भी बचाई। संग्रामगढ़ के मुरैनी गांव में मारपीट हुई थी और इस पूरे मामले में सिपाही ने फौरन पहले घायल शख्स को अस्पताल पहुंचाया। और इतना ही नहीं, जब सिपाही को पता चला कि खून ज़्यादा निकल गया है, फौरन खून की ज़रूरत है, तब सिपाही ने खून देकर उस शख्स की जान भी बचाई। संग्रामगढ़ के मुरैनी गांव में मारपीट हुई थी और वहां पर ये एक अच्छी मिसाल सिपाही ने पेश की है। प्रतापगढ़ की तस्वीरें हैं और यही वो तस्वीरें हैं जो पुलिस बल पर गर्व करने का मौका दे देती हैं, क्योंकि तमाम ऐसे लोग हैं जो खाकी की शानदार छवि को दागदार करने में लगे रहते हैं।
एटा के जैथरा थाना क्षेत्र में पुलिस ने एक अवैध हथियार बनाने की फैक्ट्री पर छापा मारकर जंगल में चल रही अवैध हथियार बनाने की फैक्ट्री से बड़ी संख्या में बने अधबने अवैध हथियार, कारतूस और अवैध हथियार बनाने के उपकरण बरामद किए हैं। पुलिस टीम ने एक अवैध हथियार बनाते हुए शख्स को गिरफ्तार किया, जबकि दो अन्य आरोपी फरार हो गए, जिनकी तलाश की जा रही है। और इस वक्त बड़ी खबर दिल्ली से है। पेट्रोल के दामों में एक बार फिर से बढ़ोतरी हुई है और आज उन्नीस पैसे प्रति लीटर पेट्रोल महंगा हुआ। अब इक्कीस इक्यासी रुपए उन्नीस पैसे प्रति लीटर दाम हो गए पेट्रोल के। डीजल के दामों में हालांकि कोई फेरबदल नहीं हुआ है। डीजल तिहत्तर रुपए छप्पन पैसे प्रति लीटर है। बीस दिन से डीजल के दाम स्थिर हैं और पेट्रोल के दामों में लगातार बढ़ोतरी जारी है। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें कि कच्चे तेल के दाम में भले ही गिरावट चल रही है, लेकिन पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं। दिल्ली में पेट्रोल के दामों में फिर से बढ़ोतरी हुई है। आज उन्नीस पैसे प्रति लीटर पेट्रोल महंगा हुआ है। डीजल के दामों में हालांकि फेरबदल नहीं हुआ है। बीते बीस दिनों से डीजल के दाम स्थिर हैं, लेकिन पेट्रोल के दाम लगातार बढ़ रहे हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय कीमतें भले ही कम हो गई हैं, लेकिन दाम लगातार बढ़ रहे हैं और एक बार फिर से दिल्ली में पेट्रोल के दाम में बढ़ोतरी हुई है। उन्नीस पैसे की बढ़ोतरी हुई और अब दिल्ली की बात करें तो इक्यासी रुपए उन्नीस पैसे प्रति लीटर पेट्रोल के दाम पहुंच चुके हैं। कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए सरकार और प्रशासन की तरफ से लोगों से लगातार मास्क लगाने की अपील की जा रही है, लेकिन मास्क लोग नहीं लगा रहे हैं और इसी बात पर बलिया में एस डी एम का गुस्सा भड़क गया। उन्होंने न सिर्फ बाजार में बल्कि न्यायालय परिसर में लोगों पर लाठियां बरसानी शुरू कर दी।
हाथ में लाठी है, कॉलर पर सरकारी रुतबे का रसूख है, तो साहब क्यों सुनेंगे। एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, महज पंद्रह सेकंड में एस डी एम साहब ने आठ बार लाठियों से किए बीच बाजार दनादनवार। बलिया में एस डी एम साहब की टशनबाजी देखिए, बीच बाजार बरसा रहे हैं अपना थर्ड डिग्री टॉर्चर। लाठियों की बारिश और टशनबाजी है एस डी एम साहब अशोक चौधरी की।
कानून के रखवालों को साथ में लेकर एस डी एम साहब निकले हैं अपनी मनमानी करने। देखिए कैसे दुकान से खींचकर लोगों पर लाठियों की बारिश कर रहे हैं। साथ में कानून के रखवाले हैं तो साहब खुद ही कानून को ताक पर रख बैठे। वर्दी में मौजूद पुलिसकर्मी दुकान से लोगों को खींच रहे हैं। साहब के दिमाग पर चढ़ी गर्मी को शांत करने के लिए मनमानी कर रहे हैं। साहब के दिमाग पर चढ़ी इस गर्मी के पीछे की वजह भी जान लीजिए, जिसकी वजह से दुकानदारों को इस तरह पीटा गया है।
हम मेरा भाई आशु कुमार चौरसिया ये है, हम दोनों लोग दुकान पे बैठे थे। तो वो एस डी एम साहब गाड़ी चेक करने के दौरान दो तीन उनके चार, चार पांच गार्ड आए हमारी दुकान पे और गार्ड बोलने लगे कि ये जो आ, क्या कहते हैं रुमाल जो लगाया हो ये अलाउ नहीं है, तुम अलाउ नहीं, रुमाल नहीं लगा सकते, तुम मास्क लगाओ। लेकिन हमारे हमारे तरफ से विरोध दर्ज किया गया कि नहीं, मास्क रुमाल भी अलाउ है, मिनिस्ट्री ऑफ मतलब होम होम अफेयर्स के द्वारा भी अलाउ है ये। तो उसके बाद वो कह रहे हैं बहस कर रहे हो, फिर ये होमगार्ड जाके एस डी एम साहब को बुला कर लाए। तो एस डी एम साहब कह रहे हैं कि बदतमीजी कर रहे हो। फिर वहाँ से हमें दुकान के अंदर से घसीटते हुए बहुत सा बहुत जोरदार मारा, ये मेरा हाथ भी कट गया है।
सुना आपने, मामला महामारी के दौर में मास्क से जुड़ा हुआ है। मास्क के लिए लाठियों की बारिश का अधिकार कौन से एक्ट में है, इस बात का जवाब इनके पास भी नहीं होगा। सिर्फ दुकान ही नहीं, एस डी एम साहब की तानाशाही की तस्वीरें न्यायालय परिसर में भी दिखाई दी। देखिए कैसे साहब गुस्से में तमतमाए हुए हैं, लोगों को डरा रहे हैं, जो भी दिखाई दे रहा है उस पर लाठी दाग रहे हैं। खास और आम का तो मतलब छोड़िए, यहाँ तो साहब बुजुर्गों पर भी लाठियां भांजते नजर आ रहे हैं। एस डी एम साहब की इस पूरी तानाशाही पर जब ABP Ganga ने सवाल पूछा तो जवाब डी एम साहब का आया, साहब मास्क के नियम से इत्तेफाक रखते हैं, लेकिन लाठियों की बारिश को गलत बता रहे हैं।
आप लोगों के माध्यम से ये पता चल रहा है, मैं इस पर बात करूंगा और जानकारी करूंगा इसकी। और जो व्यवस्था है वो व्यवस्था जुर्माने का है और एफ I R का। मैंने कह दिया कि देख करके इस पर कार्रवाई करेंगे और ये आइंदा से ऐसा न हो, ये इंश्योर करेंगे।
सुना आपने, मामला मीडिया में आने के बाद गलती भी दिखाई दे रही है, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि सी एम की सख्ती की बात आखिर क्यों अधिकारियों के दिमाग में नहीं आती।
कानपुर में दूसरे धर्म के प्रेमी के साथ धर्मांतरण करके शादी करने का मामला सामने आया। लड़की के पिता के द्वारा पुलिस में बेटी के अपहरण की शिकायत किए जाने के बाद लड़की ने सोशल मीडिया पर अपना वीडियो वायरल किया। लड़का और लड़की ने Facebook पर वीडियो पोस्ट किया है और कहा है कि वो खुद अपनी मर्जी से शादी उन्होंने की है, अपनी इच्छा से उन्होंने धर्मांतरण किया है।
मैं शालिनी, डॉटर ऑफ जयचंद यादव, मेरी उम्र बाईस साल है।
ये मेरा आधार कार्ड, मेरी एज प्रूफ है। मैं H I G one oblique बर्रा छः की रहने वाली हूँ। अपने घर से उनतीस जून को अपने कॉलेज के एग्ज़ाम का बहाना करके अपने घर से निकली थी लखनऊ के लिए, लेकिन मैं अपने दोस्त मोहम्मद फैसल, जिनको मैं छः साल से जानती हूँ, इनके साथ मैं दो जुलाई को आके हमने गाज़ियाबाद से शादी की। मैंने अपनी मर्ज़ी से, अपनी राज़ी खुशी से, बिना किसी दबाव, बिना किसी फोर्स से मैंने अपना कन्वर्जन किया। हमने निकाह किया और निकाह के साथ साथ हमने कोर्ट मैरिज भी की। और ये हमारा
दो तारीख को गाज़ियाबाद से हमने दोनों ने अपने खुद से कोर्ट मैरिज की है।
ये हमारा मैरिज सर्टिफिकेट है।
ये रहा सर्टिफिकेट।
मेरी शादी का पत, जैसे ही मेरे घर वालों को पता चलता है तो उनमें से मेरे बड़े वाले भाई का, जिनका नाम विकास यादव है, फ़ोन आता है और वो मुझसे कहते हैं कि जो तुमने कर लिया है, तुम समझ रही हो कुछ नहीं होगा, पर ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हें आना पड़ेगा और तुम जो समझ रही हो कि तुम बच जाओगी, तुम तुम्हें कुछ नहीं होगा, या जो तुमने कर लिया वो हम सब मान जाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हें आना पड़ेगा।
और यहां पर वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, फौरन हाजिर होते हैं। और इस वक्त बड़ी खबर मैनपुरी से है, जहां पर सपा नेता अरविंद प्रजापति ने जहर खा लिया। मुलायम के पौत्र तेज प्रताप पर आरोप लगाए हैं उन्होंने। तेज प्रताप के खिलाफ पोस्ट लिखी है और उसके बाद सपा नेता अरविंद ने जहर खा लिया। हालत गंभीर बताई जा रही है और आरोप भी बहुत गंभीर है। तेज प्रताप पर झूठा रेप केस लगवाने का आरोप लगाया है। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है मैनपुरी से, जहां पर सपा नेता अरविंद प्रजापति ने जहर खा लिया। और सबसे गंभीर बात यह कि मुलायम के पौत्र तेज प्रताप पर आरोप उन्होंने लगाए हैं कि तेज प्रताप ने उन पर झूठा रेप का मामला करवाया और इसी से दुखी होकर उन्होंने जहर खा लिया। जो अभी जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक सपा नेता अरविंद की हालत गंभीर है। अरविंद ने जहर खाने से पहले एक पोस्ट लिखी और तेज प्रताप पर झूठा रेप केस लगवाने का आरोप उन्होंने लगाया है। तो बड़ी खबर मैनपुरी से है, जहां पर सपा नेता अरविंद प्रजापति ने जहर खा लिया है। मुलायम के पौत्र तेज प्रताप पर आरोप उन्होंने लगाए हैं। तेज प्रताप के खिलाफ पोस्ट लिखी उन्होंने और उसके बाद जहर खा लिया और जानकारी मिल रही है कि उनकी हालत गंभीर है। ये जो पोस्ट है वो भी हम आपको दिखाएंगे कि उन्होंने क्या लिखा है, लेकिन तेज प्रताप के खिलाफ उन्होंने पोस्ट लिखी और उसके बाद जहर खा लिया। हालत गंभीर बताई जा रही है। और इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही।